क्रिस्त में प्रिय विश्वासियों, हम आज इस पुण्य शुक्रवार के दिन यहाँ उपस्थित हैं। हमारे प्रभु के दुख भोग, प्रभु के मरण और ये प्रभु के दुख भोग और प्रभु के मरण हमारे लिए और हमारे जीवन के लिए कहाँ तक सार्थक हैं, यह समझने के लिए जो सुसमाचार हमने पढ़ के सुने और पवित्र ग्रंथ से जो भी भाग हमने आज सुना, वो सब इस सार्थकता को हमारे सामने प्रस्तुत कर रहा है। एक घटना घटी है जिस पर टिप्पणी करना आफत है और मौ-, मौन रहना मुश्किल है, लेकिन नामुमकिन भी नहीं है। घटना प्रभु की दुखद वेदना की है, घटना प्रभु की मरण की है। प्रभु के ये जो मौत एक असाधारण मौत है। ईश पुत्र की दुख भरी वेदना भरी मौत। प्रभु के इस मौ-, मौत बेकार में नहीं, ये हमारे लिए है। हम किस नजरिया से प्रभु के इस मौत को, प्रभु के इस मरण को देखें, ये हमारे ऊपर है। हमने सुसमाचार में पढ़ के सुना था कि पिलातुस के आदेश अनुसार प्रभु यीशु को दो डाकुओं के बीच उस गागो-, गोलगोता के पहाड़ियों में क्रूस पर चढ़ाया गया। पिलातुस के महल से पीड़ा सहते हुए कलवारी पहाड़ी तक प्रभु की जो यात्रा है और बीच में जो भी घटनाएँ घटी हैं, ये सब देख के, ये सब सुन के लोग उस परिस्थिति से गुजरने की कोशिश करते हैं या समझने की कोशिश करते हैं कि ये सब आवश्यक था या नहीं। लोग कहते हैं अनगिन दुबद सुधावों के और अब चीरहरण होते हैं, अनगिन दुबद सुधावों के अब चीरहरण होते हैं, किंतु यूके भीम धनुर्धर कृष्ण सभी सोते हैं। जो भी घटनाएँ घटते हैं उसके पीछे एक मकसद होती है। समझने वाले इस मकसद को समझने की कोशिश करते हैं, ना समझ हमेशा इसको ना समझ ही समझते हैं। अभी समझने वाले को समझना है कि इसमें एक सकारात्मकता है, ना समझ इसको नकारात्मकता में समझेगा। इसकी सकारात्मकता है, यह इसका उद्देश्य है कि हम मानव जाति को, क्योंकि हम विश्वास करते हैं कि हमारी जो रिश्ता है परमेश्वर से वो टूट चुका है। टूटने का कारण अलग है या टूटने के कारण के ऊपर मतभेद है। वो मतभेद को वहीं रखते हुए हम प्रभु के इस दुख, प्रभु के उस मरण को समझने की कोशिश करता है कि प्रभु ने मरा और मरण, वो मरण के पीछे जो कारण, कारण होती है, उन कारणों में जो सकारात्मकता है उसको समझने की। जिस प्रकार उस सकारात्मक सोच के साथ इस पुण्य शुक्रवार के बात को हम समझेंगे तो निश्चय ही हम अपने जीवन उस प्रभु के दुख के साथ समझेंगे और तभी हमारी जो खोई हुई जो रिश्ता है, जिस प्रकार कलीसिया हमें समझाने की कोशिश करते हैं कि हमारे वजह से या हमारे सोच के वजह से हम उस रिश्ते से अलग हो गए और अलग रहना परमेश्वर के लिए अच्छा नहीं था।
इस रिश्ते को पुनः कायम करना परमेश्वर के लिए आवश्यक था, जिस प्रकार हमें आवश्यक है। इसीलिए पहल और चहल परमेश्वर की ओर से है। इसीलिए मैंने कहा था शुरुआत में, यह मौत असाधारण है और इस असाधारण मौत में एक साधारणता को हम स्वीकार करते हैं कि हम साधारण व्यक्तियों के लिए या जो साधारण जीवन शैली के जो लोग हैं, इस असाधारण मौत किस प्रकार सार्थक करने का। रिश्ता पुनः कायम करने की जो बात परमेश्वर अपनी तरफ से कि उनने उस समय ही निश्चित किया था कि अपने स्वयं के पुत्र को इस धरती में भेजेंगे, हमारे बीच रहेंगे, हमारे समान बनेंगे। एक इंसानियत की बात, यह एक मानवीयता की बात। और ये जो इंसानियत और मानवीयता, यही बात हमारे सामने रखते हैं कि हम मानव होते हुए अमानवीय ना बने, क्योंकि प्रभु के सामने प्रभु ने जो दुख लिया अपने ऊपर, प्रभु ने जो क्रूस लिया हमारे लिए, वो एक अमानवीय परिस्थिति का था। वो अमानवीय परिस्थिति उस समय की जनता, साधारण और असाधारण जनता और उस जनता के नेता लोग प्रभु के सामने रखा। उन लोगों ने उस अमानवीय परिस्थितियों को बनाया। हमारे ऊपर है कि हम परिस्थिति को किस प्रकार बनाएं। हम चाहे तो हमारे माहौल को बिगाड़ सकते हैं, उसके लिए ना ज्यादा वक्त की आवश्यकता है, ना ज्यादा लोग की आवश्यकता है। तो जो मानवीयता हम में था और कालांतर में हम जिसको अमानवीय बनाया, प्रभु वही हमें समझाते हैं कि हम इस अमानवीय परिस्थितियों से चलते हुए मानव, मानवीयता को कायम रखते हुए, इंसानियत को कायम रखते हुए ईश्वर की ओर जाना है। हर व्यक्ति के जीवन में, हर परिवार के सामने ये दोनों परिस्थितियां हैं, मानवीय परिस्थिति और अमानवीय परिस्थिति।
दोनों से लोगों को, व्यक्तियों को, परिवार को, समुदाय को, समाज को गुजरते जाना है। उस समय क्या स्थिति को हम कायम रखेंगे? जब प्रभु के प्रभु के ऊपर अभियोग लगाया गया कि आपने वो किया, ये नहीं किया, इस टाइप के, उन्हें परिस्थितियों को स्वीकार किया। भले ऐसी परिस्थिति आई थी उसे भागने की कोशिश भी किया और उस कोशिश को आगे रखते हुए जब गतसमेनी बाग में प्रभु यीशु ने आखिरी में यह भी कहा, मैं चाहता नहीं हूं कि इस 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 प्रकार के परिस्थितियों को सामना करना, लेकिन अगर ये आपकी इच्छा है, क्योंकि आप अपनी इच्छा के अनुसार या अनुरूप में आपने मुझे इस धरती पे भेजा और इस उस इच्छा के अनुसार मैं मेरा जीवन को जीने की कोशिश किया। अभी उसका अंजाम यही है, मैं मेरे मौत को, मेरे आखिरी वक्त को मैं करीब से देख रहा हूं। तो प्रभु ने कहा, ये मेरी इच्छा नहीं, अगर ये आपकी इच्छा है तो मैं इसको स्वीकार करूंगा, अगर ये आपकी इच्छा नहीं है वो मेरे से टल जाए। हर व्यक्ति के जीवन में बात यही है, कोई नहीं चाहता कि ईश्वर की जो इच्छा है उसको अस्वीकार करना, कोई नहीं चाहता। अगर ये बात हमारे सामने सुनिश्चित है, वो सु, वो सुविवेक से है कि जो भी बात हो रहा है वो ईश्वरीय योजना में है, हम इसको स्वीकार करते हैं। लेकिन हम इस बात को स्वीकार करना हमसे बनता नहीं कि वो ईश्वरीय योजना है। व्यक्ति और व्यक्ति की अवस्था में जो भी बात घटती है, जो भी घटनाएं होती है, जो परमेश्वर में आस्था रखने वाले लोगों के लिए आवश्यक है समझना कि ईश्वरीय योजना में हो रहा है। अगर ये बात को हम स्वीकार करें कि प्रभु का दुख, प्रभु का मरण ईश्वर की उस योजना में है, तो उसको स्वीकार करना नामुमकिन नहीं होता है, भले मुश्किल है।
तो जब प्रभु ने इस मेहनत के साथ, इस वेदना के साथ हमारी जो खोई हुई रिश्ता को उस परमेश्वर की रिश्ता के साथ मेल कराने के लिए जो भी कोशिश किया, कोशिश यहां तक कि उस वेदनामय दुख के साथ अपने जीवन को उस क्रूस में निछावर करने की, ये कोई छोटी बात नहीं। वो कोशिश कि हम उस रिश्ता पुनः लाएं। खोई हुई हमारी जो मानवीयता है या हम जो अमानवीयता में है, दोनों हम एक अमानवीय परिस्थिति में हैं और हमारी मानवीयता हमसे नष्ट हो चुके हैं। ये दोनों परिस्थिति से हम उभर के आगे आना, हम अपनी मानवीयता में और अपनी जो मानवीयता की जो व्यावहारिकता है उसमें वेदनाएं, पीड़ाएं, दुख, ये सब व्यावहारिक जीवन की बात होती है। ईश्वर में विश्वास, ईश्वर में हमारी जो आस्था, ईश्वर में हमारी जो श्रद्धा, ये हमें प्रोत्साहन देता है कि हमारी ये जो व्यावहारिक जीवन में आने वाले मुसीबतों को किस प्रकार हम सामना करें। ईश्वर के साथ, प्रभु यीशु के सामने भी बात यही था कि किस प्रकार इन वेदनाओं को, दुख को सामना करें। हमारे समान कई दफे वो पिछड़ गए, लेकिन धीरे धीरे बात को समझा। जब बात को समझने की बात आई तो पूरी जोर से, पूरी ताकत से ईश्वर की योजना में वो सहभागी बने। जब हम अपने व्यावहारिक जीवन को एक दूसरे के सार्थक होने तक या सार्थक बनने के लिए कोशिश करते समय निश्चय ही प्रभु का मरण हमारे लिए सार्थक है। वही इस प्रभु यीशु की मरण की सकारात्मकता है। अगर ईश्वर के इस वेदना, ईश्वर की ये जो मरण हमारे व्यावहारिक जीवन को सार्थक नहीं करता, या मेरी जो रिश्ताएं हैं एक दूसरे के साथ, वो प्रथम चरण से लेके आगे की चरण में भी, मैं मेरे परिवार में, मैं मेरे समाज में, मैं मेरे समुदाय में, ये हमारे रिश्तों की अलग-अलग चरण है। इन अलग-अलग चरणों में इस मानवीयता को या हम हमारे हमारे जीवन में जो ईश्वरीयता है, जो हम बपतिस्मा द्वारा स्वीकार किया हूं या बपतिस्मा द्वारा स्वीकार किए स्वीकार किए हुए उस ईश्वरीयता को जीने की हमारी जो कोशिश, उसमें उतार चढ़ाव जरूर होता है। उस कोशिश की हमें एक दूसरे के साथ जोड़ने की अलग अलग चरण में, मेरे परिवार में, मेरे समाज में, मेरे समुदाय में, जब मैं मेरे जीवन को और लोगों के साथ जोड़ने के लिए कोशिश करते समय निश्चय ही उसमें उतार चढ़ाव होती है। सबके जीवन में, व्यक्ति भले कितने भी बड़े हो या छोटे हो, उतार चढ़ाव जरूर होगा। अब कई लोग उसको होने देगा, लेकिन कई लोग उसका सामना करता है। प्रभु के जीवन में भी उतार चढ़ाव था। कुछ लोगों से उनका खास रिश्ता था, कुछ लोगों से हमेशा उनका कटपटी होती थी। जिस प्रकार समाज के नेताओं के साथ कटपटी इस बात पे था क्योंकि उनका व्यवहार सही नहीं था। धर्माचरण हर व्यक्ति चाहते हैं कि जिस व्यक्ति को जिस प्रकार की आचरण करना है उस प्रकार की आचरण करने की। अगर उस प्रकार की आचरण नहीं करेंगे तो लोग एक दूसरे से खफा होती है। प्रभु को भी बात यही था, साधारण लोगों को साधारण तरीके का एक व्यवहार की आवश्यकता है। अगर व्यक्ति असाधारण है तो असाधारण तरीके का व्यवहार को अपनाना है। अगर ये नहीं हुआ या इस प्रकार के धर्माचरण नहीं किया, क्योंकि हर व्यक्ति को अपने धर्म होती है जिस जिसको हमने धारण किए हैं, जिसको हम धर्म कहते हैं। अगर हम हमारे व्यावहारिक जीवन में इस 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 प्रकार के धर्माचरण नहीं करेंगे, जिसको हम कहते हैं व्यावहारिकता, तो लोग हमें नकार लेगा। हम जो धर्माचरण या व्यवहार लोगों के साथ कहते स, करते समय या करने के लिए कोशिश करते समय लोग हमें परखते हैं कि हम किस आधार पे आचरण कर रहा हूं। मैं दूसरों के साथ मेरे परिवार में, मेरे समाज में, मेरे समुदाय में आचरण करते समय किस किस बात पे ध्यान रखते हुए आचरण कर रहा हूं, लोग इसको परखते हैं। लोग उतना मूर्ख नहीं है। मैं हम कहीं भी रहे, किस कोने में भी रहे, किस मोहल्ले में भी रहे, लोग हमें देखता है। लोगों की नजर हमारे ऊपर है कि व्यक्ति किस प्रकार के आचरण कर रहा है, उनके रहन सहन कैसे हैं, उनके उठना बैठना कहीं किस प्रकार की होती है। और क्योंकि हमारी पहचान उससे होती है। मैं मेरे व्यवहार जी, व्यवहारिक जीवन में मैं जिस बात को स्वीकार किया हूं, मैंने वही बात स्वीकार किया हूं कि मैं ईश्वरीयता को कायम रखने वाला व्यक्ति हूं कहते हुए, वही मेरी इंसानियत है। और मैं अगर उस प्रकार के आचरण नहीं किया तो लोग मुझे नकार लेगा। इसलिए आवश्यक है कि हम अपने व्यावहारिक जीवन में नैतिक मूल्यों को कायम रखना। नैतिकता सामाजिकता में निर्भर है। सामाजिकता सामाजिकता से अलग रखते हुए एक नैतिकता नहीं है ना, उस प्रकार की एक नैतिकता बनाने की कोशिश हम कभी करना है। समा, समाज में रहते समय, समुदाय में रहते समय इस नैतिकता ही या नैतिक उसूल ही हर व्यक्ति के लिए, हर झुंड के लिए आवश्यक होती है। अगर हम ईसाई हैं तो उसकी एक नैतिकता है। धर्म और धार्मिकता को आप अलग रखें या उसको दूर रखें, हम सिर्फ अपनी नैतिकता को समझें। हर व्यक्ति के लिए, हर जीव जंतु के लिए नैतिकता आवश्यक है। ये हम में निहित है। हम हम अगर ये हम हमारे जीवन में, हमारे सामाजिकता में निहित है इस नैतिकता, तो इसको हमें ढूंढ निकालना है और ढूंढ निकाल के उसके अनुसार इस जीवन, इस व्यावहारिक जीवन को बनाना है। यही व्यावहारिकता है कि व्यावहारिक जीवन में जो हर रोज की जो जीवन है, उस हर रोज की जीवन में नैतिक मूल्यों को, ये धर्म विशेष के लिए नहीं होती है।
हर देश के लिए, हर प्रांत के लिए, हर व्यक्ति विशेष के लिए नैतिकता है। वही नैतिकता ही हमारे धार्मिक पहचान बनता है। अलग से एक धार्मिकता हमारे लिए नहीं है। ना हम चार दीवार के अंदर की एक नैतिकता और लोगों के सामने एक नैतिकता नहीं, हमारे लिए सिर्फ एक ही नैतिकता है, जो नैतिकता प्रभु ने उस गेत्सेमनी बाड़ी में कहा था कि ये सब होने के बाद, उनके साथ किस प्रकार के व्यवहार भी होने के बाद आखिरी वक्त उसने कहा था कि सब संपूर्ण हो चुका है। प्रभु को मरण को देखते हुए लोगों ने कहा था यह सब क्यों हो रहा है? उसका जवाब था उनके आखिरी शब्द कि ये, ये सब संपूर्ण हो रहा है। जो बात या जो बात के लिए प्रभु यीशु इस दुनिया में आए, प्रभु यीशु इस दुनिया में इसलिए आए कि खोए हुए हमारी जो रिश्ता है उसको पुनः पटरी पे लाने के लिए, और अपने मरण के द्वारा उनने वो बात को कायम किया। इसलिए वो आखिरी वक्त कहता है कि सब संपूर्ण हो गया। उस संपूर्णता आकाश और धरती के बीच में, ना आकाश में है ना जमीन में है, तब संपूर्ण होता है। कभी-कभी हमारे व्यावहारिक जीवन में यही हमारे सामने है। पैर के नीचे के जमीन घिसते जाने के बाद हमें मालूम पड़ जाता है बात हो चुका है। प्रभु के साथ प्रभु भी यही हमारे सामने बता रहे हैं कि मैं किस बात के लिए आया हूं, मैं जो लोगों के साथ किया है आज अभी संपूर्ण हो रहा है कि मानव जाति का ईश्वर के साथ जो रिश्ता है वो आज मैंने उसको जोड़ दिया है। ईश्वर हमारे बीच में है, हमारे साथ है। ईश्वर हमसे दूर हुआ है या हम ईश्वर से दूर हुआ है, बात यही है। ईश्वर हमेशा इंसान के साथ है।
हमें समझना है कि हम ईश्वर के साथ हो रहा है या ईश्वर से दूर हो रहा है। जब हम ईश्वर से दूर होगा या दूर होने की परिस्थिति हमें समझ में, हमारे समझ में इसीलिए आते हैं या वो बात हमारे सामने इसीलिए आते हैं कि व्यावहारिक जीवन में उस ईश्वरीयता नहीं देखते समय। इसीलिए मैंने उस व्यावहारिकता और नैतिकता की बात आपके सामने रखा, क्योंकि हर व्यक्ति चाहते हैं कि वो पहले धार्मिक बने। पहले हमें धार्मिक बनने की आवश्यकता नहीं है, हमें आवश्यकता है पहले इंसान बनने की, हमें आवश्यक है पहले नैतिक बनने की, हमें आवश्यक है पहले व्यावहारिक बनने की, क्योंकि यही हमारे सा, हमारे सामने का प्रथम रिश्ता है। अगर मैं मेरे परिवार में अच्छे नहीं है, मेरे मोहल्ले में अच्छा नहीं है, फिर कहाँ मैं अच्छा हूं? ईश्वर के सामने हर व्यक्ति अच्छा हो सकता है। अच्छा होना है मैं जिस परिस्थिति में हूं उस परिस्थिति में। प्रभु अपने मरण के द्वारा यही बात हमारे सामने रखने की कोशिश किया। लोग बहारों की बात करते हैं, लाल लोग सितारों की बात करते हैं। हमें नैया, हमें दरिया पार करना है। अगर दरिया पार करना है तो हमें किनारों की बात समझना है। ये सार्थकता की बात, ये सकारात्मकता की बात है। सोच जब सकारात्मक होगा तो जो भी घटते हैं जीवन के साथ, जो भी परिस्थितियां आते हैं, अच्छे परिस्थितियां होती है, बुरा परिस्थिति होती है, दोनों हमें उस सार्थकता की ओर ले जाएगा कि जो, जो दरिया हमें पार करना है, इस व्यावहारिक जीवन को हमें जीना है। उस समय हमारे सामने किनारे की बात आएगा, दूर की बात हमें आवश्यक नहीं है। हमें चाहिए जिसके साथ मैं रह रहा हूं, हमें चाहिए जिस मोहल्ले में मैं रह रहा हूं, वहीं की बात, वहीं, वहीं जो नैतिकता है उसको बनाए रखने की बात। जब प्रभु हमारे समान, हम मानवों के समान इस धरती पे जिए, समाज में रहें, परिवार में रहें, एक दूसरे के साथ मेल मिलाप किए, उसी प्रकार हम भी अपने जीवन को जो परिस्थिति में है उस, उस परिस्थिति में रखें, समझने की कोशिश करेंगे। रिश्ते में उतार चढ़ाव होगा, होता है, लेकिन रिश्ते को कायम रखना है।
प्रभु वही बताए हैं। बहुत से लोग उनके साथ अत्याचार किए हैं, लेकिन प्रभु ने किसी के साथ अत्याचार नहीं किया। कोई भी व्यक्ति आके उनके ऊपर उस प्रकार का अभियोग भी लगा नहीं सका कि ने मेरे साथ अत्याचार किया या मेरे साथ गलत किया। ये मानवीयता की बात है। अगर मुझ में मानवीयता है तो मेरा कर्तव्य बनता है कि मैं दूसरों में जो मानवीयता है उसको समझना। व्यक्ति ही व्यक्ति को समझ सकता है। हम ईश्वर को धन्यवाद दें कि ईश्वर ने ही शुरू किया, ईश्वर ने हमें बनाए अपने स्वरूप में। ईश्वर ने हम, हमें मौका दे रहा है कि उस स्वरूप में बने रहने की, क्योंकि हर व्यक्ति में ईश्वर है, हर व्यक्ति में ईश्वरीयता निहित है। इस पुण्य शुक्रवार यही बात हमारे सामने रखता है कि हम किसी भी परिस्थिति से भी गुजरे, उस परिस्थिति में ईश्वरीयता बनाए रखना है। ईश्वर के साथ और लोगों के साथ हमारे रिश्ता बनाना है। ईश्वर के साथ और लोगों के साथ रिश्ता बनाने की प्रक्रिया में या मेहनत में हम ना जमीन के रह जाते हैं, ना आसमान के रह जाते हैं, हम बीच में आ जाता है। वहीं ना हमार मेरी बात है ना उनकी बात है, बात अपनी होती है। हर दुख में, हर वेदना में, हर पीड़ा में एक अपनापन है। वही ईश्वर प्रभु यीशु हमारे सामने रख रहा है। मैं जो पीड़ाएं लिया है वो अपने लिए, इसीलिए उनने गेत्सेमन बाड़ी में कहा था, अगर ये आपकी इच्छा है, बात वही है, हम्म, ये, ये अपनी इच्छा है। यही पुण्य शुक्रवार हमारे सामने समझाते हैं, मेरे और तेरे से हटके अपने बात को बनाने की। तब परिवार बनता है, तब समाज बनता है, तब धर्म बनता है, तब नैतिकता बनता है। हम ईश्वर को धन्यवाद दें, प्रभु यीशु ने हमारे बीच आए, हमारे साथ जिए और हमारे समान मरे। उनके मरण सार्थक बने, उनके जीवन उनके मरण के द्वारा सार्थक बने।
हम अपने जीवन किस प्रकार जिए उसी से निर्भर होता है कि हमारा अंत कैसे होगा। पुण्य शुक्रवार यही हमें समझाते हैं कि मरण हमारे सामने निश्चित है, मरण किस प्रकार के होगा किसी को पता नहीं, लेकिन ये बात पता है सबको कि एक ना एक दिन हमें मरना है। हर वक्त हम मरण की ओर जाता है और हम एक ही बार मरेंगे, हम बार बार नहीं मरेंगे, एक ही बार हम मरेंगे। और उस मरण हम जिस प्रकार सोचे, हम जिस प्रकार समझे, उस प्रकार का नहीं होगा। हमारे जीवन जिस प्रकार परमेश्वर ने हमारे लिए जो रचा है उसके अनुसार ही होगा। इसीलिए जीवन का मेहनत इसके लिए है कि ईश्वर की जो योजना है उस योजना को समझने के लिए। आइए हम ईश्वर को धन्यवाद देते हुए हम अपने जीवन को समझें। जीवन में आने वाले जो भी कठिनाइयाँ हैं, जो भी तकलीफ हैं, उसको स्वीकार करें। और जिस प्रकार प्रभु ने स्वीकार किया कि ये आपकी इच्छा होते या ये आपकी इच्छा समझ के, उसी प्रकार हम अपने वेदनाओं को, अपने दुख को ईश्वर की योजना समझ के ये दूसरों के लिए, दूसरों के लिए अपने जीवन को जीने के लिए कोशिश करेंगे। निश्चय ही हमारे लिए जीवन आसान होगा। जीवन में जो भी दुख होगा, जो भी वेदना होगा, वो सहना, स्वीकार करना हमारे लिए आसान होगा। पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन।